तो सबसे पहले देखिए, ये है एक रियल charger, लेकिन कैसे आपको पता चलेगा कि ये एक रियल charger है? हेलो दोस्तों, मेरा नाम दीपू, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा रियल charger और fake charger के बारे में। आजकल सैमसंग, एप्पल जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां मोबाइल charger नहीं प्रोवाइड कर रही हैं और जिसके चलते हम मोबाइल तो खरीद लेते हैं, लेकिन जब बात आती है charger की तो इनके जो charger होते हैं, इनके खुद के ब्रांड के जो charger होते हैं सैमसंग या फिर एप्पल के, वो पड़ते हैं कॉस्टली और इस चक्कर में बहुत सारे लोग खरीद लेते हैं fake charger या फिर लोकल charger, या फिर आप ये समझ के खरीदते हैं कि ये original charger है, प्राइस भी आपको original charger का मिलता है, लेकिन जब आपके पास डिलीवर्ड होता है तो वो आपके जो चार्जिंग सपोर्ट में है उसमें प्रॉब्लम करता है या फिर वो आपको हल्का लगता है। कई सारे ऐसे रीजन हैं जिनकी वजह से आप फाइंड कर पाते हैं कि ये तो एक लोकल charger मुझे मिल गया है या फिर ये fake charger है। कैसे पता करेंगे कि ये charger लोकल है या fake है? आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ यही डिस्कस करने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ। सो ये है एक सैमसंग का charger और जहाँ पर जो आपको स्क्वायर का ये सिंबल दिख रहा है, इस सिंबल का मतलब होता है कि इस charger को आप यूज कर सकते हैं। इस charger के द्वारा आपको करंट नहीं लगेगा, यानी इलेक्ट्रिसिटी करंट नहीं लगेगा। उसके बाद सेकंड सिंबल यहाँ पर दिख रहा है होम का, और इसका मतलब होता है कि इस charger को आप होम वोल्टेज पर ही यूज करेंगे, इसके बाहर नहीं यूज कर सकते हैं। और उसके बगल में आपको एक सर्कल के अंदर वी का सिंबल दिख रहा है। एक्चुअली ये इंग्लिश का वी नहीं है, ये एक रोमन लैंग्वेज का वी है और इसका मतलब होता है कि इस charger को पांच मानदंडों को ये charger पूरा करता है और जिसकी वजह से इसे भारत में लॉन्च किया गया है। उसके बाद सबसे नीचे यहाँ एक इन्फिनिटी यानी डबल एट का सिंबल दिख रहा है और इस सिंबल का मतलब होता है कि ये charger पूरी तरीके से कंपनी के द्वारा वेरीफाई किया हुआ है और ये एक बेस्ट क्वालिटी का charger है। उसके नीचे आपको आर नंबर मिल जाता है, जिससे आप बी I S care app के अंदर इस आर एन नंबर को डाल के आप इस charger की सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। अगर ये original charger होगा तो वहाँ पर ये रजिस्टर्ड हुआ मिलेगा, लेकिन अगर ये fake charger है तो वहाँ पर इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। और इस ऐप को ओपन करने के बाद आपको क्लिक कर लेना है verify R number under C R S पर, और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आर नंबर एंटर कर लीजिए। सो चलो मैं अपने charger के यहाँ पर आर नंबर एंटर कर लेता हूँ, जैसे कि nine three double zero seven nine double zero, और उसके बाद हम कर देंगे गो पर क्लिक। और गो पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आ गई। यहाँ पर ब्रांड सैमसंग है, वैलिड अप टू आठ चार दो हज़ार छब्बीस तक है, स्टेटस ऑपरेटिव। यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और सबसे नीचे जो सिंबल बना हुआ है डस्टबिन का, इसका मतलब होता है कि आप इस charger को ख़राब होने पर डस्टबिन में या फिर इधर उधर ना फेंकें, क्योंकि इसके अंदर यूज होने वाला मटेरियल हर जगह फेंकने के लायक नहीं है। और जो original charger होगा उनके जो यूएसबी पोर्ट होते हैं, चाहे वो टाइप ए पोर्ट हो या फिर टाइप सी पोर्ट हो, दोनों आपको सेंटर में मिलते हैं, बट लोकल charger में ऐसा नहीं होता है।
और यहाँ पर ये जो सुपर फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ दिख रहा है, सिंबल भी बना हुआ आपको दिख रहा है, इस पर बिल्कुल मत भरोसा करो क्योंकि ये original पर भी लिखा हुआ होता है और डुप्लीकेट पर भी लिखा हुआ होता है। और ये है एक लोकल charger जिसमें कुछ सिंबल तो आपको मिल जाएंगे देखने को, लेकिन ये सिंबल original charger के मुकाबले बिल्कुल अलग हैं, तो जिसे आप देखते ही पहचान सकते हैं कि ये एक लोकल charger है। और जब आप इसको अपने हाथ में कैरी करेंगे तब ये काफ़ी हल्का भी महसूस होगा आपको original charger के मुकाबले, क्योंकि इसके अंदर यूज किए जाते हैं डुप्लीकेट कंपोनेंट, जिसकी वजह से ये charger काफ़ी हल्का होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको इस charger में देखने को मिलती है, इसमें एक original charger है और दूसरा डुप्लीकेट charger है, और दोनों के जो ए टाइप यूएसबी पोर्ट है, देखिए इन दोनों में कितना डिफरेंट है। Original जो है उसमें आपको बीच में यूएसबी पोर्ट मिलता है, बट जो इसका कॉपी है यानी डुप्लीकेट है, इस charger में बिल्कुल साइड में आपको यूएसबी पोर्ट मिलता है, जिससे आप समझ सकते हैं कि ये original है या फिर डुप्लीकेट है। तो अगर आपको आपके charger में ये सारे सिंबल मिलते हैं तब आप समझिए कि आपका charger original है, अदरवाइज आपका charger डुप्लीकेट है, उसको रिफंड कर दीजिए या फिर रिप्लेस कर दीजिए। सो, आज का ये वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं, क्योंकि ये charger से जुड़ा हुआ वीडियो है तो ज़्यादा लंबा तो नहीं हो सकता है। कुछ इन्फॉर्मेशन जो मैंने प्रोवाइड की इस वीडियो के अंदर, आई होप कि आपको हेल्पफुल लगी होंगी। और हाँ, जब भी आप कोई charger खरीदने जाएँ तो जब आपका charger आपके घर पे डिलीवर्ड हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये सिंबल ज़रूर चेक कर लें, अदरवाइज आपको एक fake charger जो है मिल सकता है, और जिससे आप अपने फ़ोन को जब चार्ज करेंगे तो मे बी एक परसेंट आप चांस रख लीजिए कि वो ब्लास्ट भी हो सकता है। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, और मिलते हैं कोई एक और ऐसा ही कंटेंट लेकर जो आपके लिए हेल्पफुल हो। तब तक के लिए देखते रहिए।